ये औरत को मैं किस अल्फाज में समझाऊं? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता है कि मैं कौन से लैंग्वेज इस्तेमाल करूं। मैं तो कहती हूँ कि कुरान सूरा निसा में है ना कि चार आदमी की गवाही जब तक ना हो आप बात नहीं करें, ठीक है। लेकिन ये तो पूरा पाकिस्तान गवाही दे रहा है इसके कैरेक्टर की, और ये औरत जो कुछ है और इसकी क्या कुछ ये कर रही है। मतलब तुम्हारे बाप का क्या जाता है, क्या चला जाता है तुम्हारे बाप या तुम्हारी माँ या तुम्हारी नानी या तुम्हारी दादी का? तुम इस खानदान के पीछे क्यों पड़ी हुई बहन? हर रोज अपना कुत्ते की शक्ल, कुत्ते की शक्ल, चूसे हुए कुत्ते की शक्ल लेके तुम आ जाती हो, पुराने खुतूत लेकर। बेगैरत तुम कितनी हो यार, हमें क्या समझ में नहीं आ रहा ये पुराने हैं? हमें समझ में नहीं आ रहा कि उनकी माँ कभी खत नहीं लिख सकती। साइमा भाभी मैं भी थोड़ा बहुत जानती हूँ, ऐसी बात नहीं है। वो तो इतनी मासूम औरत है, उसको बात करना नहीं आता, उनके मियाँ को बात करना नहीं आता। तुम नाजायज मसरफ ले रही हो, खुदा के आ और बद्दुआ से डरो, बेगैरत की बच्ची। तुम उनकी जो क्या कहते हैं सालियों पे एतराज कर रही हो, बेगैरत की बच्ची की उनकी शादी नहीं हुई। तेरे बाप का क्या जाता है, कुत्ते की औलाद, कुत्ते की बच्ची। ये बहुत हल्की गाली है इस कुत्ते की बच्ची के लिए। असद भाई, जब ये टॉपिक आता है ना, मेरा ब्लड प्रेशर आप यकीन करें नॉर्मल नहीं है, नीचे का सौ के बाद ही ब्लड प्रेशर काउंट करते हैं। हम डॉक्टर फैमिली है, मेरी सिस्टर आगा खान में डॉक्टर हैं, मेरे भाई सब डॉक्टर्स हैं। मैं मेरे बिल्कुल ब्लड प्रेशर अनकंट्रोल है। लोग कहते हैं वो तुम्हारी औलाद तो नहीं है, तुम्हें हुआ क्या है? तुम ना खाना खाती हो तो dua zehra, पानी पी रही तो dua zehra, dua zehra पता नहीं कब मिलेगी अपनी माँ से, dua zehra, dua zehra। नहीं, ऐसा हो गया है मेरे साथ। मैंने डर के मारे बोर्डिंग कार्ड देना छोड़ दिया है कि कोई पिंडी ना चला जाए, कोई लाहौर का बंदा पिंडी ना चला जाए, कोई ग्वादर का बंदा पंजगूर ना चला जाए। मैंने हल्की ड्यूटी ली है इन दिनों, जब तक ये बच्ची अपनी माँ को नहीं मिलेगी। मैं सच बता रही हूँ असद भाई, आप यकीन करें, इस कुत्ते की बच्ची को क्या फायदा मिल रहा है? उनके मामुओं को गाली बक रही है कि उनके मामू किसी काम काज के नहीं है, उनके मामू घर में बैठे होते हैं। तुझे क्या है, तुझे शादी करनी थी इनके मामुओं से? सारे मामुओं से एक साथ शादी करनी है? तेरी तो पूरे लाहौर के बड़े बड़े लोगों से शादी हो चुकी है। शादी के नाम पर ही तूने अपने बाप को फकीर बना के अपने जो फार्म हाउस नाजायज लिया है उसमें तूने अपने बाप को दूध देने के वाले बैठा। तू कहती तेरे बाप आर्मी में, बेगैरत की बच्ची। आर्मी के लोग पहले कलमा पढ़ते हैं हल्फ उठाने से पहले। बेगैरत की औलाद, फकीरनी, तवाइफ प्रोस्टिट्यूट। और तुमने शेमलेस लफ्ज तो बहुत कम इस्तेमाल किया मैडम ने, और मैडम ने विच भी लफ्ज बहुत कम इस्तेमाल किया है। तू इसकी भी माँ की माँ की माँ है, तू कितनी खतरनाक चाल चल रही है। तुझे कुछ खुदा और रसूल का नहीं पता कि तेरी जिंदगी बहुत कम है, बहुत कम है। पूरा पाकिस्तान, पूरी हिंदू औरतें तेरी दुआओं में शामिल है। पूरे इंडिया, पूरे पाकिस्तान, पूरे यूके, पूरे कनाडा के लोग तुझे बद्दुआ कर रहे हैं। कभी तो लगेगी ना मेरी बहन, तू अपनी बेगैरत गिरी छोड़ दे जुनैरा। जुनैरा के माना कितना अच्छा है, जन्नत का फूल। तू जन्नत की फूल है बेगैरत की बच्ची? तू तो कुत्ते की भी फूल नहीं है, कुत्ता कुत्ता जो पेशाब करता है उसकी भी फूल नहीं है। और तेरे कब्र पे तो कुत्ते भी पेशाब नहीं करेंगे, कहेंगे ये जुनैरा की कब्र है, आगे बढ़ जाओ भाई, हमें यहाँ पेशाब नहीं करना। इतनी तू नापाक औरत है। मैं तो शर्मिंदा शर्मिंदा हो गई हूँ। अभी मुझे डांट पड़ेगी, मेरे खानदान वाले इकट्ठा हो जाते हैं कि आप आप हमारी बेइज्जती कर रही हैं ऐसे अल्फाज यूज करके। ये कम है असद भाई, मैं जान देने के लिए भी तैयार हो गई हूँ इस, इस, इसके लिए, इस औरत के लिए। मतलब कितनी बेगैरत है। एक वो बेगैरत आदमी जाफरी, उसको लेकर बैठ जाती जिसकी अल्लाह ने तीन औलादे दी हैं, बारह तेरह चौदह साल की। तुझे शर्म नहीं है ये बच्चियां कल जवान होंगी? बेगैरत, ये तीनों की तीनों भागेंगी। तू चला है ब-, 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 पड़ता दो दो मिनट के शेल्टर होम में कुछ पैसे दे के बच्ची खड़ी हो गई, बच्ची ने पानी पी लिया, बच्ची बाथरूम में चली गई, बच्ची निकली नहीं, बच्ची माँ बाप को घुरा रही थी, बच्ची तोहफा फेंक रही थी माँ बाप का, बच्ची ने बाहर बैठा। अरे उस बच्ची की क्या वैल्यू, वो तो अभी तेरह साल खत्म हुए, चौदहवें में दाखिल हो गई। कुत्ते की बच्ची, तूने कितनी पट्टियां पढ़ाई, तूने किन किन जगह की पंजाब में सैर कराई, कितना इनके माँ बाप का दिल दिखाओगी। कुत्ते की बच्ची, अब तू सुधर जा। रोजाना तू सबूत ले आती है, शबूत, तेरे शबूत की ऐसी की तैसी कुत्ते की बच्ची, कुत्ते की बच्ची। हाँ मैं तुझे बड़े हल्का गाली दे रही हूँ, बहुत हल्का गाली। आज मैंने सारी गाली याद की है। बेगैरत की बच्ची, तेरे बाप का क्या जाता है, मेहदी भाई का घर है या नहीं भाई, मेहदी भाई फकीर है, तेरे बाप का क्या जाता है। ये तेरी माँ जो गुंडी है अब बिस्तरे मर्ग पे है, तू तो कहती मैं अम्मी को एक मिनट नहीं छोड़ती ना, ये तन्हाई कुरान शरीफ में मना, मेरी माँ बड़ी कमजोर है, आधे जिस्म पे फालिज है, तो तेरे जिस्म पे कब होगा पूरा फालिज? तूने कभी सोचा कि तू कितनी बेगैरती पे उतर आई है? अब जान छोड़ दे बेगैरत, तुझे कब्र में उतरना है, हमारी मंजिल कब्र है, हमें किस वक्त अल्लाह मियाँ अपने ऑन कर दें कि भाई इनको बुला के ले आओ, तो तू फिर उसके बाद क्या करेगी? तुझे तो कब्र से भी नहीं निकालेंगे, फरिश्ते भाग जाएंगे कि मैं इस औरत को नहीं निकाल रहा हूँ, तेरी रूह भी अरवा में नहीं जाएगी, समझी? इतनी कुत्ते की बच्ची तू हो गई है, रोजाना तू सबूत ले आती झूठे झूठे। बेगैरत की औलाद, तेरा बाप फकीर, तेरी माँ फकीर, तेरा कोई बैकग्राउंड नहीं, तूने दीन की तालीम हासिल नहीं की, तूने लाहौर की नामी ग्रामी प्रोस्टिट्यूट है तू, समझ गई? तेरी औलाद तो कभी पैदा नहीं होगी कि वो प्रोस्टिट्यूट बने। तुझे किस चीज का टेंशन है बेगैरत? इतने पैसे तो जमा कर लिए हैं, इतने तो गुंडों से तूने पैसे ले लिए हैं, अब बस कर दे, अब बस कर दे। उस वो जो एक तेरी नानी पैदा हुई है, हेड ऑफ the तवाइफ, तेरे से बड़ी, कभी पागल बनती है, कभी तू अच्छी बन जाती है, कभी शरीफ बन जाती है, कभी पागल बन जाती है। तुम लोगों को भेजा गया था कि बच्ची का जरा इलाज कर दो, बच्ची को टेंशन हुआ है थोड़ा सा, ये तुमने इलाज किया बच्ची का? ये तुमने इलाज किया बेगैरत की बच्ची? ये जो दूसरी डॉक्टर नहीं है, ये तूने इलाज किया कि तू जाके जज को कह रही है, वो जज भागा बेचारा, केस कैसे लड़े लोग कि मैं अभी अभी कपड़े उतारती हूँ, वरना जज बेचारा सलाउद्दीन पंवर साहब की भी इज्जत है, उन्होंने कहा मैं ये केस नहीं लड़ता। तो दूसरे जज के भी सामने कह देगी कि आप बयान दे ज़हीर के फेवर में, वरना मैं कपड़े उतारती हूँ यही। बता तूने ये अल्फाज, ये डॉक्टर ने नहीं कहा है? वो जो पाकिस्तानी लड़का है अली, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, बहुत शर्मिंदा हूँ मिसेस मैं काजमी से बहुत शर्मिंदा हूँ। फिर दूसरे दिन तूने ले जाके उर्दू में खत लिख दिया, कुत्ते की बच्ची नंबर दो। तुम लोगों को शायद मरना नहीं है कुत्ते की औलादों। मैंने बहुत हल्की गाली दी है जिसके लिए मुझे सुबह पूरी फैमिली क्लास लेगी आकर। इतने बेगैरती पे तुम लोग उतर गए हो कि तुम लोग जब केस का फाइनलाइज होता है, इतनी तुम लोगों ने सोर्सेज लगाए हुए हराम कारी कर कर के, पेश कर कर के लड़कियों को। वो बुढ़ी जहीर की माँ मुझे फोन से शक्ल देख के घिन आती है। हमारी दुनिया परफ्यूम की दुनिया, ड्यूटी फ्री शॉप की, मुझे घिन आती है उसका चेहरा देख के। गंदी गलीज, ढाई सौ वाला सूट पहनने वाली, ढाई सौ के चप्पल पहनने वाली, ढाई सौ के घर में खाना खाने वाली। गरीब होना जुर्म नहीं है। मैं खुद शाम को विजिट करती हूँ झोपड़ियों में जाकर, मुझे खुशी होती है। सच्चे खर्रे लोग बैठे आलू भुजिया की रोटी खा रहे होते हैं, क्रिमिनल नहीं होते कि कल सुबह में छुरी मारना है जाके, बच्ची अगवा करना है। अब तू उस बच्ची को माफ कर दे मेरी बहन, तू क्या समझ रही उनके माँ बाप जिंदा हैं? उनके माँ बाप जिंदा में नहीं है। उनके माँ बाप, उनके दिल से पूछो, जब वो शेल्टर होम जाते हैं, वहां से निकलते हैं, वो पंद्रह बीस मिनट पहले पागल हो जाते हैं, उनको आंसू गिरने लगता है। वो बाहर भी आके नजम जहरा के सामने उसकी माँ रोए चली जा रही थी, उसके मुंह से कोई बात नहीं निकल रही थी। तू अब माफ कर दे उस फैमिली को, क्या लेगी बता दे ना। ओ हरामजादी दल्ली, क्या लेगी तू उस बच्ची का जान छोड़ने का? अगर सुन ले जुनैरा, अगर उनतीस तीस पहली को तूने कोई हरामीपन किया तो तू मौत के मुंह के अंदर जाएगी। ये बात मेरे मजाक ना समझ, मैं मामूली लेडी नहीं हूँ। बहुत शरीफ खानदान है, बहुत शरीफ खानदान। तू सुन के ना मेरा बायोडेटा हैरान और परेशान हो जाएगी, समझ गई बेगैरत की बच्ची। अब उस बच्ची का पीछा छोड़ दे और तू शेल्टर होम में रात को गुंडे भिजवाती है। इतने लंबे मर्द तो मैंने तो अपनी जब से पैदा हुई हूँ नहीं देखा मैंने इतने लंबे मर्द भाई। ये जाके वहां खड़े हो जाते हैं, थ्रेट करते हैं वो शेल्टर होम के जो बेचारे उस बच्ची को सहारा दे रहे हैं कि अभी निकालो बच्ची को, बच्ची डर डर के मर रही है, डर डर के मर रही है। तेरी भी तेरे तेरी जो दो बहनें वो क्यों नहीं डर के मरती हैं यार? हाँ हाँ, वो कैसे मरेंगी? तुम लोगों का तो पेशा यही है, बड़े इतनी बड़े बड़े आदमियों के साथ रहती हो। मैं आगे नहीं बोलूंगी क्योंकि हमें इस्लाम इजाजत नहीं देता है। सबको पता है तू क्या कर रही है। प्रोस्टिट्यूट के माँ नहीं पता है। तेरी शर्म खत्म, तेरी गैरत खत्म, तेरा खानदान खत्म, तू खुद खत्म, तू इस फैमिली का पीछा छोड़ दे। मेहदी भाई कोई कमजोर नहीं है, उसकी बददुआई काफी है। वो औरत जो सारा दिन रो रही है ना, उसकी बददुआई काफी है। वो बच्ची को तो वहां से निकलने ही नहीं दे रही शेल्टर होम से। अब तेरा जहीर को तूने सिखाया है, बाजी कोई तस्वीर अब वायरल नहीं करना, मैं खुद ही संभाल लूंगा। कैसे वायरल करेगी तू बेगैरत? तेरी जो वायरल हो चुकी इतनी सारी, सारा कुछ वायरल होगा उसके बाद तेरा भी। तेरी तो अमेरिका में बन रही है वायरल करने के लिए।
उल्लू की पट्टी को अकल ही नहीं है, बार बार चौबीस साल बताती है पचपन साल को, उल्लू की पट्टी। जरा पाउडर कम लगाया कर बेगैरत। और जाफरी को क्या दिखा दिया जो जब से तेरे पीछे से नहीं हट रहा है? जाफरी को बोलो लाहौर में बहुत हसीन हसीन लड़कियां हैं, जाके उसको देखे। चूसी गुठली, चूसा आम, चूसा मुंह, क्या देख रहा है जाफरी? जाफरी फिर भी तेरे बाद है, तू नंबर वन है। सुअर जादी, अल्लाह तुझे मौत नसीब करे। तू ये तीन दिनों में अगर आई ना कोई बहाना कर कर उस वो टूट पुंजिया तू अपने पास रख लेना। तू कहती वो एक शहजादा और एक शहजादी की कहानी, वो शहजादा है सुअर की बच्ची, वो हमारे जमादार आता है, वो गोरा चिट्टा है, काला रंग उसका है, अनक्वालिफाइड वो है, खराब खानदान वो है, बच्चे ये लोग बेचते हैं, जिगर के टुकड़े ये लोग बेचते हैं, जिगर को पाश पाश ये करते हैं, इसकी बुढ़ी माँ नायका, इसकी भाभी नायका, इस बच्ची के साथ क्या क्या किया तुम्हें नहीं मालूम? और तू कहती है कि तूने अच्छा कर दिया था, बाथरूम के अंदर आटा रखा हुआ था, वहीं पर्दा ढका हुआ था, वहीं टूटी चरपाई पड़ी हुई थी। उज़मा स्ट्रांग ना जाती तो दुनिया के सामने हकीकत नहीं आती। फिर चार दिनों के बाद तू ये बंगला दिखा रही है, चार कपड़े ला के वहां से डिजाइनर से। उल्लू की पट्टी, हम उल्लू नहीं है, हम शरीफ खानदान के लोग हैं, हमारा कोई दीन ईमान है, हमने कुरान पढ़ा मानी के साथ। गाली देने का मतलब तो तू समझती है ना अच्छी तरह, अब समझ जा। अब कुत्ते की बच्ची तू कल से एहतियात बरतना और शबूत लेके आई ना, कहीं घुसा ले अपने शबूत। कुत्ती जादी, कुत्ते की औलाद, मत इतना टेंशन दे उस शरीफ फैमिली को, मत टेंशन दे। अब तेरा अंजाम बड़ा बुरा है जुनैरा, मुझे दुख होगा, मैं रहम दिल औरत हूँ, तेरा बड़ा बुरा अंजाम है, इतना बुरा अंजाम है कि दुनिया देखेगी, शायद हम मर चुके हों, लेकिन तेरा अंजाम बहुत बुरा है। तू जिस धंधे पे लग चुकी है, तू ते मुसलमान फैमिली की नहीं है, तूने कुरान नहीं पढ़ा माने के साथ, तुम लोगों ने इस तरह पैसे कमाने शुरू किए, दूसरों के जिगर के टुकड़े चून के। बच्ची कचरा फेंकने गई तो तुम लोगों ने गाड़ी में दबोच के बिठा लिया। अब बच्ची को कहा कि माँ बाप को खूब गाली दो, ये सिखाया तूने, ये सिखाया है कि अभी तो बच्ची हम बालिग नहीं हुई, तुम शादी कर लो, ऐसी क्या बेकरारी है। लोग अपने बच्चों को अच्छी तालीम देते हैं, माशरे में एक जगह देते हैं, माशरे में इतनी महंगाई है, लोग एक दूसरे के मुंह से हलक करने वाला छीन रहे हैं, उनको इस्टेब्लिश करते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनाते हैं, तुझे कुछ नहीं पता, तेरे कौन से जराए हैं कुत्ते की बच्ची, तेरा बाप तो गवाला है, तेरी माँ वही काम कर रही है जो तू कर रही है, इशारे में कर रही है, मगर वो तो बिस्तर मर्ग पे है। तोबा तोबा तोबा, ऐसा खानदान में जवान हुई, बूढ़ी हुई, जो हुई, मगर मैंने नहीं देखा। तोबा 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 तोबा, अल्लाह तुझे तौफीक अता करे कुत्ते की औलाद, अब संभल जा, उस बच्ची को माफ कर दे, तू शेल्टर होम से निकलने दे मेरी बहन, मैं तेरा हाथ जोड़ती हूँ, मैं तेरा पैर पकड़ती हूँ, तू निकलने दे उस बच्ची को। तू रोज एक बहाने करती, शर्म की बेगैरत, बेगैरत की बच्ची के माँ बाप को देख के बच्ची भाग जाती है, बच्ची टॉयलेट में तू कितनी बेगैरत करी, वो घंटों रोती है, घंटों सिसकियां लेती है अपने बाप के सीने से मिलके, माँ उसकी रो के सिसकियां लेती है, उनका दिन का चैन खत्म हो गया, उनके यहाँ खाना नहीं पकता, उनके यहाँ दोपहर होती तो वो समझते रात हो गई है, रात हो गई तो दोपहर हो गई है। इतने मेडिसिन खा रहे हैं वो लोग। माफ कर दे जुनैरा माहम, माफ कर दे, और दल्लों की महफिलों में बैठना छोड़ दे। जितने पैसे कमा लिए, पैसा यहीं रह जाएगा, इंसान चला जाता है बहन, पैसा तेरा सब यहीं रह जाएगा। और सब पूरी फैमिली को तवायफ ना बना, क्योंकि अभी तेरी बहनें तवायफ बनी नहीं है। और तू asad jafary से रिश्ता भेज रही थी, ये शख्स क्या इतना गिरा हुआ है? ये माशरे का सबसे प्यारा आवाज बुलंद करने वाला शख्स है। कहीं और शादी करा देना, किसी बुढ़े से शादी करा दे, जैसे तेरा मियाँ 200 वजन लेके ना उठने के काबिल है ना चलने के, और सिर्फ तो उसकी मुंडी दिखाती है, उसका निचला धड़ भी तो दिखाना। 500 मिलीग्राम में जो क्या क्या अंदर है, 500 किलो मिलीग्राम नहीं किलो, ये ला के रखा तूने घर में। वो भी दल्ले का हेड ऑफ the department है, जो तुझे कि एक दिन भी मैं लोग मियाँ अपनी बीवी को एक वार्निंग में ठीक करते हैं। अभी पढ़ता हूँ तलाक 3 मरतबा। मर्दों के पास क्या है, यही बात तो है ना। अहले सुन्नत में तो बाथरूम में भी बैठ के तलाक हो जाती है। अहले तशी में बहुत अल्लाह ताला ने वक्त दिया तलाक देने का, बहुत बड़ा लंबा वक्त दिया, सोचने समझने का अल्लाह ने वक्त दिया है, अल्लाह ने रुजू करने का हक दिया है। तेरे को तलाक क्यों नहीं दी उसने अब तक? वो लेटा हुआ, वो उठेगा तब तो ना। तेरा मियाँ तो मियाँ ही नहीं है, मुझे पता है, वो हिलेगा तो मियाँ होगा ना, वो नाश्ता करेगा तो मियाँ बनेगा ना, वो दोपहर का खाना खाएगा तो मियाँ बनेगा ना। वो तो एक पड़ा हुआ लाश है, तुझे कोई और मर्द पसंद नहीं आया था? 200 किलो झारा पहलवान लाके घर में बिठाया हुआ, हाँ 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 खाना खाना, हाँ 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 रात का दूध दूध खाना, ये तो तेरी लाइफ है। मेरी जराए, तेरी क्या जराए कुत्ते की बच्ची, तुझे तो एक दुपट्टा पहनना नसीब नहीं हुआ, तेरे तो कुछ बदन में है नहीं, तो दो बाल आगे कर लेती शर्म के मारे, औरत तो तू है ही नहीं। सही किसी ने कहा तू खुसरू है खुसरा। अब उस बच्ची की जान छोड़ दे, this is last and final warning for you. खुदा हाफिज कुत्ते की बच्ची, मेरा ब्लड प्रेशर हाई किया, जा रही हूँ दवा खाने अब, सुअर जादी। खुदा हाफिज असद भाई।